गांव का mutton curry वो भी चूल्हे पे बनाएंगे। तो सबसे पहले मसाले रेडी कर लेंगे। तो इसमें जीरा और काली मिर्च डालेंगे, सूखी लाल मिर्च डालेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे तीखा बनता है तो उस हिसाब से जितना तीखा पसंद है आपको उतना डालें। तेज पत्ता और यहाँ पे ये मिक्स मसाला है जिसमें हल्दी पाउडर, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी है इसमें पिसा हुआ, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर भी है इसमें, और जिंजर और गार्लिक दोनों डाल देंगे और पानी डाल के थोड़ा सा इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। मोटा नहीं रहना चाहिए, पतला कर लेंगे, मतलब अच्छे से फाइन कर लेंगे मसालों को। फिर जला लेंगे चूल्हा, उसके ऊपर रख देंगे कुकर। कुकर में डालेंगे सरसों का तेल, ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी और लाल मिर्च तोड़कर और तेज पत्ता। उसके बाद प्याज जो कटा हुआ था वो डाल देंगे। प्याज डालने के बाद इसको भूनेंगे थोड़ी देर के लिए। नमक भी डाल देंगे जितना मटन है उसके अकॉर्डिंग, कम ज़्यादा हो तो बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। और नमक डालने से जो प्याज है वो थोड़ा जल्दी गलता है। तो जब प्याज आधे से ज़्यादा गल जाए, थोड़ा सा ब्राउन हो जाए, उसके बाद इसमें मटन डालेंगे। तो मटन को पहले से ही धो के रख लें। उसके बाद जब प्याज इस तरीके से नहीं, थोड़ा सा और पक जाए, उसके बाद इसमें मटन को डाल देंगे। थोड़ा पहले भी डाल सकते हैं मटन को, क्योंकि मटन है और उसको टाइम लगता है ज़्यादा पकने में, तो प्याज ऑटोमेटिकली उसमें गल ही जाएगा। मटन डालने के बाद इसको थोड़ा सा भून लेंगे और उसके बाद इसमें मैंने दो सीटी लगा दिया मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि जब मटन को प्याज में डालते हैं तो पानी छोड़ता है। मीडियम फ्लेम पे इसको दो सीटी लगा सकते हैं। पहले सीटी लगाने से क्या होता है कि प्याज ऑलरेडी है उसमें तो वो पानी छोड़ेगा, अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाद में अगर सीटी लगाना हो तो उसमें पानी डालना पड़ेगा पहले, उसके बाद सीटी लगेगा, तो वैसे थोड़ा सा टेस्ट अलग हो जाता है। तो इसलिए मैं थोड़ा सा बीच बीच में सीटी ऐसे ही लगाती रहती हूँ। सीटी नहीं भी लगे तो थोड़ा सा ऐसे ही बंद करके रख देती हूँ और उसके बाद इसको बीच बीच में चलाती रहूँगी ताकि ये जले ना। और उसके बाद जब अच्छे से थोड़ा ये फ्राई हो जाए प्याज, और फिर इसमें डालेंगे मसाले। लेकिन मसालों से पहले यहाँ पे मैंने दो तीन लहसुन इसमें डाल दिया, गोटा छोटे छोटे जो होते हैं गांव में, वो बहुत लोगों को ऐसे गांव में स्पेशली बिहार में लहसुन चिकन या मटन में डालकर खाना अच्छा लगता है। तो उसके बाद इसमें डाल दिया हमने मसाला। मसाला डालने के बाद हल्का सा जो मसाला था उसमें उसमें पानी डालकर सब डाल दिया। उसके बाद इसको पकाएंगे। मसाले को अच्छे से टाइम देकर इसको भूनना है। जब अच्छे से मसाला भून जाएगा उसमें से थोड़ा सा ऑयल भी निकलने लगेगा। और यहाँ पे मैंने एक मीट मसाला भी डाला, एवरेस्ट का नहीं मिलता है यहाँ पे गांव में और उसके लिए थोड़ा दूर जाना पड़ता है, तो यहाँ पे गोल्डी का था तो मैंने वही डाला। मसाले डालने के बाद इसको थोड़ा और भूनेंगे। इसमें से ऑलरेडी ऑयल थोड़ा सा निकल रहा है क्योंकि इसको बहुत अच्छे से भूना है। मीट मसाला डालने के बाद इसको थोड़ा और भूना और उसके बाद इसमें डाला पानी। अच्छे से पूरा मटन बन चुका था, पूरा अच्छे से कुक हो गया था। उसके बाद इसमें थोड़ा सा और पानी डालकर इस तरीके से जब ग्रेवी हो गया तो इसको निकाल लिए और ये रेडी है खाने के लिए रोटी के साथ, चावल के साथ। थोड़ी सी ग्रेवी थिक चाहे तो थिक कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही टेस्टी बना था ये मटन गाँव का। पसंद आया हो रेसिपी तो लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करें।